नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं न्यूस वर्ल्ड इंडिया मैं हूँ आपके साथ काविन चौहान बुलिटिन के शुरुआत करेंगे कैसी ख़बर के साथ कि जहां करिश्मा हुआ है जी हाँ देश बर में स्वचिता को लेकर सबसे आगे रहने वाले मध्यप्रदेश के शहर इंडौर में अब शहर के कच्छरे को भी हूर्जा में बदल दिया है यहां एशिया का सबसे बड़ा बायो-CNG प्लांट बनाए गया है जिससे जल्द ही करीब 400 बसें बायो-CNG से चलेगी आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस प्लांट का उधखटन करेंगे 15 एकड में फैला ये प्लांट 150 करोड की लागत से बना है इस प्लांट के जरिये रोजाना, 400 बसें और 1000 से जादा गाणिया चलाने की उधखना है इस प्लांट के जरिये ना सिर्फ पर्यावरण को फायदा पहुचेगा बलकि इससे कमाई भी होगी ये प्लांट PPP मॉडल पर बनाए गया है जिससे इंदौर नगर निगम को सालाना 25 करोड रूपए की आमदनी होगी तो ये बायो सेंजी प्लांट आपकी स्क्रीन पर है जिसका उधखाटन आज खुद प्रधान मंत्री नरिद्र मोधी करेंगे तो ये उत्रप्रदेश में कल तीसरे चरण का मतदान होगा है जिसके लिए सत्तारूर दल समेट विपक्ष ने अपनी ताकत जोगती है वह ये बॉलिवोड एक्ट्रेस कंधना रनौत रे यूपी की जन्ता से बीजेपी को वोड देने की अपिल की है अभी नेतरी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर वीडियो को शेर कर कहा है कि हमें अपने चहती यूगी सरकार को फिर से वापस लाना है कंगरा इस वीडियो में बोलती हैं हम सब जानते हैं उत्रप्रदेश में चुनाव चल रहे हैं और इस चुनावी कुरक्षेत्र में हमारा एक मात्र हत्यार है वोट याद रखें हमें अपनी चहेती यूगी सरकार को फिर से वापस लाना है इसने भर-भर के वोट थेने होखें उन्होंने आगे कहा जब भी जाएं तीन से चार लोगों को साथ लेकर जाएं याद रखें विजय का ये किर्थिमान तूटे ना एक भी वोट तूटे ना जैशे दोस्तों हम सब जानते हैं कि उत्रप्रदेश में चुनाव चल रहे हैं और इस चुनावी कुरुक शेत्र में हमारा एक मात्रहतियार है वोट याद रखें कि हमें अपनी चहीती योगी सरकार को फिर से वापस लाना है इसलिए भर-भर के वोट देने होंगे और जब भी व जैश्री राम को बर्खास करने की मांग के चलते कल ही सदन के कारवाही में करीब दो घंटे का बिलम हुआ सदन की कारवाही शुरू दस वजे होती थी लेकिन प्रश्टिकाल के शुरू होते ही कॉंग्रेस सदस्यों ने इश्वर अप्पा को बर्खास करने की मांग करते हुए नारे पताने की ईश्वर अप्पा से पत्रकारों ने सवाल पूछा था कि क्या लाल के लिए पर कभी भगवा जंडा फैराया जा सकता है इसके जवाब में उन्होंने कहा कि आज नहीं भविश्य में किसी दिन उनके इसी बयान के बाद करनाटक में बवाल मच गया मही राजस्तान के मुख्यमंतरी अशोग गहलोट ने पूरू तीरंदाज लिंबाराम की इलाज के लिए मुख्यमंतरी राहत कोश्टे दस लाख रुपए की वित्य साहिता को मंजूल गी है उद्रपुर के सरदीत गाउं के रहने वाले तीन बार के उलम्पियन लिंबाराम पिछले कुछ समय से गंभीर बीमारी से जूज रही है पिलाल गाजियाबाद के एक अस्पताल में उनका ब्रेन स्ट्रोक का इलाज चल रहा है सीफ गहलोत ने लिंबाराम की बीमारी के बारे में जानकर मुख्यमंत्री रहत कोष्टे 10 लाख रुपे की वित्य साहिता सुविक्रत की है और प्रधान निवासी आयुक्ति शुग्रा सिंग को बीमार तीरंदाज को हर सभव साहिता देने का निर्देश दिया है लखनों में आज रात आठ बचे बीजेपी प्रधेश मुख्याले पर बीजेपी की एहम बैठक होनी है इसमें चुनाओं के आने वाले चरणों को लेकर नीती बनाई जाएगी चौथे, पांचवे, छटे और सातवे चरण को लेकर मन्थन किया जाएगा बीजेपी अदेक्षे, जेपी नडडाव, ग्रहम अंतरी, अमिश शाह बैठक में मौझूद रहेंगे जिसमें अकले चरणों के रड़नीती को लेकर रूप रेखा तैक ही जाएगे तो आगामी चुनाओं को लेकर रड़नीती बनाई जाएगी लखनों में बीजेपी के एक एहम बैठक होने जा रही है इस बैठक पे तमाम बड़े नेता मौझूद रहेंगे और इसके साथ है आगे के जो चुनाओं भी बाकी है जिसमें बीजेपी के अध्यक्षिर जेपी नड़ेटी बनाई जाएगी जिसमें आगामी चुनाओं को लेकर रड़नीती बनाई जाएगे वही लखनों मद्द से बीजेपी प्रत्याशी रजनीश गुपता के समर्थन में पचार करने पहुंची अपड़ना यादव ने कहा कि सोशल नेट्वाकिंग के मामले में सबसे आगे रशेश कुपता है दस मार्च के बाद फिर से बीजेपी आ रही है जब कोरोना था योगी जी के पिता जी का देहान्त हो गया था लेकिन वो कोबिट सेंटर में हमारे आपके लिए बैठे रहे वो चाहते तो पिता जी के निधन पर जा सकते थे लेकिन उन्होंने राज धर्म मर्यादा का पालन करना ज़्यादा उचित समझा वो गौरवशाली तिहास के साथ गौरवशाली मुख्य मंतरी हैं हमारे प्रदान मंतरी जी का नारा है सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास माफिया राज और गुंडा राज योगी राज में खत्म हुआ है दस मार्च के बाद भी बुल्डोजर चलने का ही काम होगा यह तस्वीरें लखनों से आपको दिखा रहे हैं जहां लखनों मर्दे से बीजेपी परताची है रजनीश गुपता इनके समर्थन में मुलायम सिंग यादव की वहू और बीजेपी नेता पढ़ना यादा पहुची थी उन्होंने यहां उनके तारीफ में कसीदे गड़ते हुए कहा कि सोशल नेटवाकिंग के मामले में रजनीश गुपता सबसे आ गया है और दस मार्च को एक बार फिर योगी सरकार बनने जा रही है उन्होंने इस बीच उस वाक्या का भी जिकर किया जब करोना काल के दर्मियान मुख्य मंत्री योगी आदितनाथ के पिता जी का देहान्त हो गया था लेकिन वो वहां नहीं गये बलकि कोविट सेंटरों का निरिक्षिन कातर है इस वाक्या को याद दिलाते हैं उन्होंने कहा कि सीम योगी आदितनाथ ने राज धर्म मर्यादा का पालन करना उचे समझा था उस वक्त और वो गौरवशाली इतिहास के साथ गौरवशाली मुख्य मंत्री है और साथ ही साथ इस बीच उन्होंने प्रतान मंत्री मुधी जी के बारे में भी कहा उन्होंने कहा कि प्रतान मंत्री जी का नारा है सबका साथ सबका विकाश सबका विश्वास माफिय राज और गुंडा राज योगिराज में खत्म हुआ है और बुल्डोजर का जिक्र भी उन्होंने किया उन्होंने कहा कि 10 मार्च के बाद भी बुल्डोजर चलेगा सेवा के लिए अपना अमोलिया योगदान दिया है ऐसे प्रत्याशी जब आपके बीच में है तो ये आपका नेतिक दायत्त है कि आप उन्हें यहां से चुन करके विधान सवावेजे नाम में भी परम सत्य की प्राप्ति है और ये बात उन्हों को अभी शायद समझ में नहीं आ रही इसी लिए दस्पार्च के बाद भाजपा फिर से आ रही है कि राम नाम को जो लेगा जहां उनकी शरण में जो कोई भी जाएगा क्योंकि राम भारत का चरित्र है प्रत्याशी रागवेंदर सिंग ने गाड़ी चेक करने वाले दरूगा पर तंच कसा है उन्होंने दरूगा अंजनी राए से कहा कि सत्ता जाते ही आप लोगों का रंग बतल जाता है बता रहें कि भवानी गंजे धाना इंचार्ज अंजनी राय भडरिया पुलिस चौकी के पास गाड़ीयों की चेकिंग कर रहे थे कि तभी बीजेपी प्रत्याशी रागवेंदर सिंग की गाड़ी को चरती है जिसको चेकिंग के लिए रोका जाता है वहीं दोनों के बीच हो रही बातशीत का वीडियो सोशल मेडिया पर खूब आरल हो रहा है कौशामबी से बीजेपी सांसर्द विनोज सोनकर ने अखिलेश यादब पर अभद्र और अमर्यादत टिपड़े की है उनका कहना था कि ये शुद्ध रूप से जातिवादी, परिवारवादी, भरस्टाचारी, बलाद कारे, नमाजवादी और शुद्ध रूप से सत्ता के भूखे लोग है तो आपको तस्वीर दिखा रहे हैं बीजेपी से सांसर्द है विनोथ सोनकर जिन्होंने इस तरीके के टिपड़ी की है कौसामबी से आपको बता दें कि बीजेपी के सांसर्द है विनोथ सोनकर इन्होंने चुरावी मौसम के बीच अखिली शादव को लेकर अभद्र और अमर्यादे टिपड़ी की है उन्होंने सीधे तोर पर निशाना साथते हुए अपनी सीमाओं को तोड़ दिया और सीमा तोड़ते हुए उन्होंने कहा है कि अखिली शादव की पार्टी शुद रूप से जातिवादी, परिवारवादी, भरष्टाचारी यहां तक तो ठीक था लेकिन आगे वो कह गए कि बलातकारी, नमाजवादी और शुद रूप से सत्ता के यह भूखे लोग है तो ऐसा बयान एक सांसत के मूँ से अखिली शादव के लिए निकला है झाल तो विधान सभा चुनावों में तीसरे चरड का चुनावी शोर तो थम चुका है चुनावी शोर खत्म होते ही निर्वाचनादिकारियों ने अपनी तैयानियां शुरू करते हैं कनौज में जिलादिकारी ने मतदान से संबंधित जानकारी देते हुए बताया कि इस पार जिले में तीनों विधान समाओं की पोलिंग पार्टियां अलग अलग जगह से रवाना होंगी डियम राकेश कुमार मिश्रा ने बताया कि COVID संक्रमन के चलते इस बार तीनों विधान सभाओं को पोलिंग पार्टियों को एक ही जगह से नारवाना कर तीन अलग अलग जगहों से भेजा जाएगा कनौज की तीनों सीटों की 140 सेक्टर और 16 जोन में बाठा गया है डियम ने शांती पूर्वक और ज़्यादा मतदान करने की जनता से भी अपील की है यूकरेन और रूस के विवाद के बीच शुद युद्ध होने की ख़वर से चात्रों के परिजन परिशान है 36 गड़ के बलरामपुर जिले की कुस्मी में दो चात्रे रविकांत्र मैत्री और शुभाशीश मिश्रा जो की उकरेन में MBBS की पढ़ाई कर रहे हैं उनके माता पिता दोनों चात्रों को लाने के लिए राज्यों और केंदर सरकार से अफील कर रहे हैं कि उनके बच्चों के साथ भारत के सभी चात्र चात्राएं युद्ध से पहले सुरक्षत देश आ जाए बहुत परिसान हूं मेरे बेटा के लिए का बाजाए घार इतना परिसान हूं कि मैं राज दिन बहुत चिंतित रहते हूं मैं मोटी सरकार से अपील करते हूं कि जल से जल भारत वासी को यहां भेज़ दे आप लोग के चिनल के चारो तरफ से तीनो तरफ से घेर रखा है रूज जो है और कभी भी अटेक कर देगा अचानक से कल रात को युक्रेन में जो राजदूत है भारत भारती राजदूत वो एकदम से उनों बताया कि भाई आप लोग बिवस्था कर दो और भारत के वाले चले जाए कालेज सौरी कॉलेज के जो वो हैं वो बोले कि आप लोग अपने रिस्क पर चले जाएए ना रात में सो पारहने ना दिन को चैना रहा है तो हमारा क्या है कि इस्टेट राजी सरकार और केंदर सरकार से अपील है कि हमारे बच्चे और बच्चे लों को मतलब हिंदूस्तान नों वापस लने के बस्था करें संबल में योगी सरकार के पुलस ने एक बार फिर सरानिय काम किया है आपको बता दें कि संबल के थाना धनारी के काउं मुढहना में एक दलित बेटी की बारात निकलने वाली थी इस तोरान बेटी के भाई ने बारात रोकने के आशंका जताई थी जिसके बाद पुलिस ने परिवार की मदद करते हुए दलित बेटी की बारात शांती से निकल वाई जिसके बाद दलित परिवार ने पुलिस की सराना की है तस्वीर संबल से है जहां पुलिस का सरानिय काम देखने को मिला है यूपी विधानसभा 2022 को लेकर पीली भीत में चौथे चरण यानि 23 फरवरी को मतदान होना है जिसको लेकर तमाम सियासी दिगचनेता जमीन पर उतर चुके हैं आज 19 फरवरी को सूबे के मुख्य मंतरी, यूगी आदितनाथ, पूरनपुर विधानसभा और बीसलपुर विधानसभा में अपने उम्मीदवारों के लिए चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे वही दूसरी और जिला मुख्याले पर स्तेते ड्रमंड अराज किये, इंटर कॉलेज में सफारास्ट्र अध्यक्ष अखलेई श्यादव अपने चारों प्रत्याशियों के समर्थन में जनसभा को संबोधित कर, 2022 के चुनाव में जनता का साथ और आशीरवात मांगे के बता देगी जिले में चार विधान सभा सीटे हैं जिसको लेकर बीजेपी सफा के दिगच नेता अपना अपना जूर आज माने में लखे हैं उरब बिधान सभा विशर बिधान सभा में अपने प्रत्याशियों के लिए चुनावी जन सभा को संबोधित करने के के लिए उसकति बॉर्दित कथ समर्थन में बोर्ट मांगने के लिए यहां पहुचँ रहा है तो वहीं चुनावी घमास्तान के बीच हलकी फुलकी कुछ वीडियो भी सामने आती रहती हैं ऐसे में पूर मुख्य मंत्रिया खेले श्यादव ने एक छोटे सपाई का वीडियो ट्विट किया है अब यह वीडियो काफी वारल हो चुका है इस वीडियो में एक छोटा सपाई कहता हुआ दिखाई दे रहा है कि इतना तो मजनू भी नहीं पिटा लैला के प्यार में जितना की बिरोजगार पिट गए योगी जी की सरकार में अब ये वीडियो काफी वैरल हो चुका है इस वीडियो में क्या कुछ ये छोटा सपाई कहता हुगा नजर आया है आप भी सुनिए इतना तुमा जनू भी नहीं पिटा लैला के प्यार में जितना प्यरोजगार छात पिटा भाजपा के तरकार में तो ये ललिवपूर के महरावनी राजमार श्थित ग्राम सिलावन के पास बारातियों से भरी पिक अप और ट्रक ने जोरदार भिड़न्त हो गई जिसके चलते एक की मौत हो गई और खायलों के जिलास्पताल में भरती कराए गया है बताया जा रहा है कि पिक अप में एक दरजन के करीब लोग सवार थे बारातियों से भरी पिक अप और ट्रक के बीच ये जोरदार भिड़न्त हो गई जिसके चलते एक की मौत बताई जा रही है खायलों को जिलास्पताल में भरती कराए गया है बताया जा रहा है कि पिक अप में एक दरजन के करीब लोग सवार थे जिसमें से एक की मौत हो चुकी है और बाकी अन्य खायलों को अभी अस्पताल में भरती कराए गया है फिल आज के लिए इस बुलिटन में इतना ही बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहेगा न्यूस वर्ल्ड इंडिया के साथ शुक्रिया